मंडी जला के पंडोह में 100 साल पुराना पुल तूटने के बाद अब उसी स्थान पर PWD विभाग दोरा अस्थाई जूला पुल बनाया जा रहा है इसका निर्मान कारे भी शूरू कर दिया गया है यहां जूला पुल जरूरी सामान को नदी को आरपार करने में मदद करेगा जबकि एक व्यक्ति भी एक समय में इस पर आरपार जा सकेगा सरकार ने कहा कि यहां अस्थाई विवस्था होगी और पंडोस में पुराने पुल के स्थान पर नया पुल बनाया जाएगा लेकिन पंडो और इलाका बदार के लोगों को यह अशंका हो रही है कि जूला पुल बन जाने के बाद वे हमेशा के लिए इसी पर जूलते रह जाएंगे परदेश के तेज़ दरार लोग निर्मान मंत्रे विकमा दुके सिंग ने कई स्थानों पर बहुत ही कम समय में वेलिवरिज बना डाले लेकिन पंडों को उन्होंने इस सवगात से महरूम रखा है लोगों को यह बात अखर रही है और यही कारण है कि लोग पंडों में जल्द से जल्द स्थाई पूल बनाने की मांग उठा रहे है पूर्मंत्री एवं कांग्रेस के वरिष्टनेता कॉल सिंग ठाकूर ने लोगों को आश्वस्त किया कि जूला पूल अस्थाई व्यवस्ता के तौर पर बनाया जा रहा है क्योंकि स्थाई पूल के निर्माण में समय लगेगा